नमस्कार, मैं सुशीला राय डिमरी, Roz ki Rasoi में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं Dabeli Masala क्या होता है, इसका उपयोग ज़्यादा कहाँ किया जाता है, सब बताऊंगी। दोस्तों, सबसे पहले मैं बता दूं कि दाबेली का क्या मतलब होता है। दाबेली का मतलब होता है एक ऐसा नाश्ता जिसमें मसाला खूब दबा दबा के भरा जाता है। दाबेली खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। इसका स्वाद खट्टा मीठा नमकीन होता है। दाबेली को रोटी, पाव, डबल रोटी में ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। दाबेली को मस्का पाव और कच्ची दाबेली भी कहा जाता है। दोस्तों, दाबेली वैसे तो गुजरात के मांडवी और कच्छ शहर का मुख्य व्यंजन है, पर अब काफ़ी समय से महाराष्ट्र में नाश्ते के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। Dabeli Masala सूखा नारियल, साबुत धनिया, सौंफ, जीरा, सफ़ेद तिल, तेज़पत्ता, सूखी लाल मिर्च, दालचीनी, जायफल, छोटी इलायची, जावित्री, चक्रफूल, लौंग, काली मिर्च, बड़ी इलायची, हल्दी, नमक, चीनी, अमचूर, मूंगफली को बारीक पीसकर एक पाउडर तैयार किया जाता है, जिसे ही Dabeli Masala पाउडर कहा जाता है। Dabeli Masala के पाउडर से चटनी भी बनाई जाती है, जो दाबेली के साथ परोसी जाती है। दोस्तों, जिस तरह से इंडिया में गोलगप्पे, चाट, पापड़ी, टिक्की, समोसे मशहूर हैं, उसी प्रकार गुजरात में दाबेली बहुत फेमस है। दाबेली गुजरात का पसंदीदा स्ट्रीट फूड है। खट्टा, मीठा, तीखा, नमकीन, ये सारे स्वाद दाबेली में मिल जाते हैं। ये देखने में बर्गर जैसा होता है, लेकिन इसका स्वाद बहुत तीखा, नमकीन और चटपटा होता है। उबले हुए आलू की स्टफिंग और बाकी मसालों के साथ घर पर भी पाव या ब्रेड के साथ बनाया जा सकता है। मार्केट में Dabeli Masala पाउडर आसानी से मिल जाता है। घर पर बनाए Dabeli Masala को टाइट कंटेनर में रखकर साल भर तक इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, दाबेली गुजरात के कच्छ में श्री केशव जी गावा ने 1960 में ये रेसिपी बनाई थी। ये रेसिपी लोगों को इतनी पसंद आई कि आसपास के राज्यों में इसकी मशहूरी हो गई। उबले हुए आलू को मिलाकर बर्गर या पाव के बीच में भरा हुआ मसाला डालकर दाबेली तैयार किया जाता है। इसे चटनी के साथ परोसा जाता है। साथ ही अनार, भुनी हुई मूंगफली और नमकीन के साथ सजाया जाता है। दाबेली गुजरात का फेमस स्ट्रीट फूड है। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी नई जानकारी के साथ। Thanks for watching Roz ki Rasoi.